आमित्रों नवस्कार चंद्रा इंस्टिट्यूट के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूँ सीपी मिस्रा लोवर PCS 2019 का जागरफी के पोर्शन से आज चैप्टर होगा हमारा प्रथवी की आंतरिक संद्रशना इतनों आप जानते हैं कि प्रथवी के उपरी भाग पर हम रहते हैं और उसको हम अपनी आखों से देख सकते हैं यानि उसका हम प्रथेक्शन भोव करते हैं लेकिन प्रथवी के अंदर की स्कति क्या है जिसका हम कोई हमें प्रथेक्श नहीं हो पाता इसलिए उसके बारे में हम अनुमान करते हैं यहां अनुमान हमारा तीन आधारों पर होता है तो क्या क्या तीन आधार हैं जिसके आधार पर हम प्रथवी के आंतरिक समझना को या लावा प्रिदभी परेता है तो देखते हैं कि अधार पर यह यह आदार पर देखते हैं कि प्रधवी के अंदर से ज्वाला मुखी निकलता है ज्वाला मुखी के अभ्यानते हैं कि ज्वाला मुखी से लावा निकलता है और लावा जो प्रधवी परयाता है तो उसका तंपरिचर होता है लगभग 1200-1800 डिग्री सेंटीग्रेट के असपास होता है तो इसका मतलब य प्रिखवी के अंदर जो तापमान है वो बहुत अधिक है इसके कार्ण ही लावा या लावा के रूप में गरम जट्टाने पिखलकर बाहर आती हैं तो जौला मुखी को देखकर इतना तो अधिक प्रिखवी के अंदर अधिक तापमान होने का हम एक अधिक है इसलिए यह जला की प्रिखवी के अंदर जाने पर जब ब्रेडिंग होती गई है और देखा गया कि उपरी भाग में 32 मीटर पर की गहराई पर एक डिग्री टमपरिटर बढ़ जा रहा है यदि मित्रों इसी अनुमान से हम प्रिखवी के आंतरीक भाग तक पहुंचे प्रिखवी का ज बिख लेक्ञर में लेकिन इस ताफमान पर फी के अंदर कोई पिघली ही अवस्धा में रह सकती है फोज़ वस्थानी तो नहीं रह सके यानि ताफमान के अधार पर हम यह तो आफमान लगा लेते हैं कि फ्रिभी के अंदर अधिक है लेकि असक्तना ताफमान है थवी के अंदर कैसे पतारत हैं यह सारी जानकारी हमको नहीं देन भाती है तो दूसरा अनुमान हम तापान के अधार के अलावा हम घानत्यों के अधार पर लगाते हैं आप देखेगा घानत्यों के अधार पर हम क्या अनुमान लगाते हैं प्रिषभी के पूरे आंदरिक भाग को हम तीन परतों में फिवाजित कर देते हैं उपरी भाग हमारा क्योंकि हलके तत्तों से बना है किस से बना है सिलिका और विल्मीनियम से उसे हम सियाल कहते हैं बीच वाला भाग सिलिका और मैगनेशियम से बना है यह उससे भारी तत्तो है इसलिए यह सिमा कहते हैं और केंद्री भाग जो हमारा है निकल और फेरस से मिलकर बना है जिसे हम निफे कहते हैं तो सिलिका जो उपरी भाग है सिलिका का सिलिका की डेंसिटी यानि घनत होता है 2.7 ग्राम प्रत 10 सेंटीमीटर या सेंटीमीटर क्यों सीमा का जो घनतों होता है वह 3.8 ग्राम प्रतिंग सेंटी मेंतर होता है या इन अधर पर हम प्रध्भी का एक और निकालते हैं तो यहां आवसत निकालते हैं यहां से जो question पूछे जाएंगे वहां यह पूछा जाएगा आंतरीक परतों के बारे में पूछ सकता है कभी-कभी इन परतों का sequence पूछ लेता है तो यहां ज्यान रखेगा सबसे उपरी परत को सियाल कहते हैं उसके बीच वाली परत को सीमा कहते हैं और केंदरी वाग को पृछबी के आंतरीक भाग में फेरस यानि लोहा पाया जाता है जिसके करण है पृछबी में चुमखी उपर पाया होती है कैसे भुकंप किसे कहते हैं इन चैनल रही होती है उन तरंगोंके क्या गूर होते हैं उन तरंगों के गुरह पर हम प्रथभीक आंतरिक समझना को इस भाग में कैसे हम इभाजित करते हैं। प्रिभाइसा आप चाहे तो नोट भी कर लिजेगा, भुकम्प की क्या परिभाइसा होती है, आंतरी क्या बाह किसी भी कारण से, जब प्रिधवी के अंदर कंपन उत्पन होता है, तो उसे हम भुकम्प कहते हैं, इस ग्राफ के दोरा आप फ्रावर समझने के कोशिस करिएग जहां से माल ये प्रिधवी के अंदर यहां से कंपन उत्पन हो रहा है, तो प्रिधवी के अंदर यहां से कंपन उत्पन होता है, उसे हम भुकम्प मूल कहते हैं, यह धियान रखेगा, यह इंगलिस में इसको फोकस कहते हैं, यह कोशिन बराबर पूछा जाता है कि जबी के उपरी सत्व पर इसके ठीक उपर 90 डिग्री पर कंपन का सबसे पहले अनुभव होता है, जबी की सत्व पर जहां पर सबसे पहले कंपन का अनुभव होता है, उसे हम अगेंद्रिया, AP Center कहते हैं, आप देखें होंगे कि जब भी कभी भुकंप आता है, तो अक्सर लो बराबर पूछी जाती है कि भुकंप मूल क्या होता है, यानि फोकस क्या होता है, और अधे के अंदर क्या होता है, अब देखेंगा, दूसरा कोश्चन यहां से पूंच लाइज जाता है कि भुकंप का मापन कैसे किया जाता है, ठीक, तो भुकंप का मापन सिस्मोग्राफ इक यंत्र होता है सिस्मोग्राफ पर भूकंप का मापन किया जाता है लेकिन भूकंप के मापने के दो पैमाने पर ज़िए एक मरकेली पैमाना है और दूसरा रिक्टर पैमाना है मरकेली पैमाने का क्योंकि अब उपयोग नहीं होता है इसको इसका उपयोग बंद हो चुका है रिक्टर पैमाने पर ही अब भूकंप का मापन किया जाता है मरकेली पैमाना जब क्यों था उसमें कुल एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ज्यारह और बारह अंक होते थे ठीक मरकेली पैमाने पर कुल बारह अंक होते थे लेकिन रिक्टर पैमाने पर अंकों की संख्या थोड़ी कम है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नौ यानि की रिक्टर पैमाने पर कुल अंकों की कितनी संख्या है नौ अंक ही होते हैं लेकिन हर अंक अपने पीछे अंक वाले अंक से दस गुणा ज्यादा ताकत को प्रदर्सिद करता है। उसको ध्यान में रखेगा, यह बराबर जाताै कि रिक्टर पैमाने पर एक अग अपरे पिछले उंक से इतने गउनाज़ादा सक्थी को प्रदलसिप करता है, तो ध्यान रखेगा, दस-दस गुना के हिसापते आगे बढ़ता जाता है, यह बराबर पूछा जाता है, वबर, दो के भुकम से दस गुना ताकत वर है कहीं चार का भुकम पाया है तो वह तीन से दस गुना ज़्यादा है कहीं पांस को का भुकम पाया है तो वह चार से दस गुना ज़्यादा ताकत वर है कहीं च्छा का भुकम पाया हुआ है तो वह 5 से 10 गुना ज़्यादा है 7 का भुकम पाया है तो वह 6 से 10 गुना ज़्यादा है 8 का भुकम पाया है तो 7 से 10 गुना ज़्यादा है और 9 का भुकम पाया है तो 8 से 10 गुना ज़्यादा है लेकिन 9 अंख के बाद चुकि 9 अंख के बाद में कोई अंक नहीं रखा गया है यानि कि यदि नौ अंक तक का है रिक्टर इसके पर नाइन मैग्निटुट के भुकम पाएगा तो प्रदभी पर तहसना हो जाएगा तब रिक्टर पैमाना ही नहीं बचेगा जो उसे मातन कर सके उसका तो यहां से कोईशन पर शेए गराबर पूछे जाते हैं आप इसको ध्यान में रखिए गार इक्टर पैमाने के बारे में सिस्मो गराफ के बारे में अधिक अंदर के बारे में है दिखाते हैं कि भुकम प description कोंसी तरंगे निकलती है और इन तरंगों के दौरए हमें किया जा इस का मतलब होता है प्राटन टरंगे या प्रैमरी वेप्स या चिन के तरंगे के लितीय चलुप आता हैं निकलती हैं कभी-कभी या यह भी पूर रूपती है कंतों ह Trails प्रता है a तो quartz year रखिए इन तरंगों को अलग हम दिखाने के कोंपाण होती होगत दोन कि निकलती निकलती है इसकी चलने की क्या होती है और इतने क्या विशेटा है इनी बिशेटां के अधातर हम संवीड के अंतर बड़े के शब्ध करते है तो सबसे जहां से भुकम पूद्पन हुआ है और आप देख रहे हैं तेजी से प्राथमिक तरंगे निकल रही है क्योंकि प्राथमिक इन्हें इसलिए कहा जाता है क्योंकि सिस्मो ग्राफ पर सबसे पहले यही तरंगे पहुंची है इसी लिए प्राइमरी बेट स्काजता है या द्राजिमी बेट स्काजता है तो ये जाहित जीबात है इनकी जलने की गती बहुत तेज होगी तभी ये सबसे पहले अंकित होती है ये तरंगे निकल रही है देख रहे हैं और पोर में प्रवेश कर रही है फिर थोड़ा सा ये अपवर्थी थोकर तब बाहर निकलती है कोर में प्रवेस करने से पहले 105 डिगरी पर ये बाहर आ रही है और कोर में पहुंचती है फिर थोड़ा सा अपवर्थी थोती है थोड़ी बिचलिक थो जाती है और तब बाहर निकलती है जब कोई प्रकास की केड़ने एक मात्यम के दूतरे मात्यम में प्रवेस करती है तो थोड़ी सी अपवर्टित हो जाती है तो इसका मतलब यह हुआ कि कोर का आंदरी भाग उसके बाहर भाग से खुड़ा आलग है तभी यहाँ पिचलिक हो जाती है और विजलन होने के बाद यह 145 दिगरी पर पुना बाहर आती है तो 105 दिगरी और 145 दिगरी के बीच में यह इस खेतर में भूकम की जो पी वेप्स है यानि पी तरंगे जो है वह यहां रिकार्ड नहीं हो पाती है इसलिए इस खेतर को भूकम पछाया खेतर या सिस्मिक साइडो जो उन कहा जाता है कभी कभी अभी प्रस पूत लिया जाता है कि कौन सी ऐसी तरंगे हैं जो भूकम पछाया खेतर बनाती है तो कौन सी तरंगे आपको पी तरंगे दिखेगे पी तरंगों की क्या विसेस्ता है खुड़ा सा विसेस्ताओं की हम चर्चा कर लेंगे तब आगी चर्चा करेंगे कि इनसे क्या हमें जानकारी मिलती है पी तरंगे ध्वनी तरंगों के समान होती है ध्यान रखेगा ध्वनी की तरंगों में ध्वनी जो तरंगे निकलती हैं अड़ों को आगे पीछे धख्का दिया जता है इसलिए ये ध्वन तरंगों के समान हमने दिखाने क्योशिस की हैं ये आगे पीछे इंको चलती है या धका देती है पी तरंगों को अनुदारिक तरंगे कहा जाता है ये बराबर question पूछा जाता है अनुदारिक तरंगे क्या होती है तो पी तरंगों को अनुदारिक तरंगे से 145 डिगरी के दिखर काड़ नहीं होता जिए जैसे आपने दिखाया भी था पी तरंगों की गति 7.8 किलुमिटर पर सेकेंड होती है और यह हम उपर के भाग का यानि उपर जो तभी की भाग का भाग है उसकी गति में बता रहा हूं इसके अंदर जो जाने पर जैसे जैसे बढ़ता जाता है तरंगों की गति भी बढ़ने लगती है तो 7.8 किलुमिटर पर सेकेंड होती है इसलिए इसकेंडरी वेप्स पर चलते हैं यानि इस तरंगों पर चलते हैं आप देखेगा हमने फिर वही फोकस बनाया है और फोकस से इन सेकेंडरी वेप्स को निकाला है प्रवेश नहीं कर पा रही है देख रहे हैं यह कोर वाला भाग है तरंगों की क्या भी सेस्ता है उसको देख लिए यह तरंगों जव तरंगों या प्रकास तरंगों के समान होती है यहां देख बराबर पूछा भी जाता है यह तरंगों किसके समान होती है तो यह तरंगे जल तरंगों या प्रकास तरंगों के समान होती है यह तरंगों को अनुपरस्त तरंगे कहते हैं यह तरंगे केवल और केवल ठोस में चलती है जहां रखेगा इसलिए यह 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 प् द्रवी तवस्था में हैmarkt इसके कारण या गत्य प्रवेश की प्रवेश किर प्रवेश के बगेश ty गञत्य दमने कारण सब्रक्रामाल सबस्था यह तरंगों की क्या क्या विसेस्था हैं और अब देखेंगे हमें यल तरंगों के बारे में की यल तरंगे कैसी होती हैं और वो कैसे चलती हैं और इन तरंगों की विसेस्थाओं के रात्वर हम प्थवी की आंतरी समझना के बारे में क्या जानतारी उपलत कराते हैं चलिए आईए देखते हैं यल तरंगे क्या होती है और वो कैसे प्रिथवी में चलती है तो हमने एक प्रिथवी का आउट लाइन मैब बना दिया है उस पर यल तरंगों को दिखाने की कोशिस की है यह फोकस है जहां से सबसे पहले तंपन का अन्वर होता था आपने आगे दे देखते हैं और यह लंबी दूरी तक कैतरा करती है इसलिए लॉग वेप inner शी कहते है तो यह जैसे भूकम का व्होकस यहां है तो यह अंदर नहीं चलती बल्कि यह घरादयर को ऊपरी भाग परा आजती है और आपो आड़ 준र होता है वहां से पिर होती हैं इसलिए यलतरंगे आप देख रहें हमने हल्काती यहां से चलती है तो प्रभी पर चारो तरफ पहुंचती है इसलिए इनकी रिकार्डिंग सभी जगा होती है यह तरंगे ही ऐसी तरंगे हैं जो प्रभी पर सभी जगार्ड होती हैं यह आड़े तिर्चे धक्का देती हैं यह जिग जैग देखे हैं हमने आड़े तिर्चे इनको बना भी दिया है ताकि आप इसको सही तरीके से समझ जाएं यह आड़े तिर्चे यानि जिग जैग धक्का देती हैं यह सर्फेस पर चलती हैं और जिग जैग धक्का देती हैं जिसके कारण ही जो सर्फिस पर बना हुआ मकान है भावन है जो भी चीजे खेलती है वो हिलती है और हिलने के कारण वो गिर जाती है यदि यल तरंगे निकलती है तो बहुत ज़्यादा हमको भुकम से खतरा होने के संभावना कम होती है क्योंकि यल तरंगे जो निकलती है यह सर्फिस पर चलती है पहली बात और दूसरी बात यह है आड़े तिर्चे जिग जए घख्का देते हैं इसी लिए सबसे खतरनात होती हैं इन जो तरंगों के द्वारा पी यल और पी यस या और यल तरंगों के द्वारा जो हमें क्तरत करके आप इन तरंगों के द्वारा प्रिथभिए की आंतरी समझना में तीन भागों में प्रिभाजित करते हैं क्रस्ट मेंव और क्रस्ट जिसे हम भूप परपटी भी केह हैं मेंटिल और क्रस्ट और मेंटिल क्रस्ट कि देख रहा है सठेपड़ाई है सब की मेंटिल के बाद 59 क्ल में बाग यह light के दि कह लता है और 29 किलोमेटर से लेकर यह केंदर तक यानि यहां बीच वाले भाग तक केंदर तक भाग इसकी गहराई 6370 किलोमेटर है यहां तक का भाग यह 2900 किलोमेटर से लेकर 6370 किलोमेटर तक का भाग यह पोर कहलाता है कि इसको आसार क्या होगे सौब किलुमेंटर्स तक का भाग यहां देख रहे हैं। जहां के बाद में भोकंपी तरगों में अचानक परिवर्तन हो जाता है। तो जहांपर परिवर्थन होता है। eloด हो भैज्यानिक थे more week more week शाहब ने इसको रिकार्ड किया था.. जिसके करण ही उन्हीं के नामियरस्त डहा होता है.. तो जाहेंटी बात है ред Whe Tay Kyne oysters cresparse or maintain escribs में मोहों असबधता से 2900 किलिंटर के बाद में फिर अचानक से परिवर्तन होता है भुकमपी तरंगों में तो जहां पर परिवर्तन हो रहा है उसी पॉइंट को गुटेन वर्ग ने उसे अफ़र्ब किया था इसी भी उनके नाम पर ये गुटेन वर्ग असबधता पड़ ग है उसी को गुटेन वर्ग ने चुकी इसको रिकार्ड गया था इसलिए इसे गुटेन वर्ग को असबधता कहते हैं तो यह भी बरावत कूछा जाता है कि गुटेन वर्ग असबधता किसके बीच पाई जाती है तो आप ता उत्तर हो जाएं कि मेंटिल और कोर के बीच में अब इसको थोड़ा और डीप में हम तम जाने की पोसिस करेंगे तो आईएगा इसको और डीप में थोड़ा समझेगा यहां देखते हैं हमने दिखाया है क्रस्ट का सौटिंटर तक का भाग यहां तक क्रस्ट का जो उपरी भाग है आप देखें आओंगे 30 किलोमेटर की ग अब इसको अब देखेंगा 30 किलोमेटर से लेकर 200 किलोमेटर तक का भाग हमने यहां दिखाया भी है 30 km से लेकर 200 km तक का जो भाग है यह हमारा एस्थोनोस्फियर कह रहता है और इसे हम हिंदी में दुर्बलता मंडल कहते हैं जिसको हमने डॉट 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 चे दिखाया है यह हमारा एस्थोनोस्फियर है यानि दुर्बलता मंडल है दुर्बलता मंडल में क्या है? नीची हमने बताया था कि तापमान गहराई पर जाने पर तापमान बढ़ता जाता है इस यहाँ पर यानि दुर्बलता मंडल में चट्टाने अर्ध पिखली हुई या प्लास्टिक की अवस्था में या प्लाजना की अवस्था में होती है तो देख रहे हैं यहां दिख भी रहा है महोँ असबधता निचला करस्ट और उपरी मेंटिल के बीच पाए जाता है आगे चलकर रेपेटी ने महोदय ने देखा कि मेंटिल में भी एक ऐसा पॉइंट है जहां पर की भुकम्पी तरगे में परिवर्तन होता है चानाक से उनम ही मेंटिल दो पार्ट में डिवाइड हो गया अपर मेंटिल या उपरी मेंटिल और दूसरा निचला मेंटिल यह रेपेटी असबधता किसके बीच पाए जाती है उपरी मेंटिल और निचला मेंटिल के यह आप मैब बना भी लेंगे तो इससे हमें लगता कि आप काफी क् और आंतरी कोर हमारा पाय जाता हूँए कर laughed ख़ाय गालता है क्योंकि यहाँ भी भूकंपी का Chase किर्वथान इन ह catalog कि ईसी लिषमान वहमा पाँ जाता हूँद 놓र हमारा पाय जाता है इस तो फेकर वीलॉक्त सों ॥४ॉ उपरी कोर हमारा liquid है तरल अवस्था में है लेकिन आंतरी कोर इतना ज़्यादा दबाव होता है इसके करण वहाँ जो चप्टाने है वहाँ थो सवस्था में परिवर्टी हो गई है हमारा आंतरी कोर जो है वह हो सवस्था में है लेकिन उपरी कोर हमारा तरला वस्था में है यह समयब को हम बतानी की कोशिस करेंगे कि आप इसको मैब बना भी लीजेगा इससे ही related सारे question पूछे जाते हैं दूसरा यहां से जो question पूछा जाता है यह है कि crust जिसे हम भूपरपटी कहते हैं भूपपड़ी कहते हैं crust में कौन-कौन से मुखे तत्तो पाय जाते हैं यह बतानी की कोशिस करते हैं और संपूर पृथभी में कौन-कौन से तत्तो पाय जाते हैं तो आएए देखते हैं कि भूपरपटी में कौन-कौन से तत्तु यारी क्रस्ट में मुख्य रुट से कौन-कौन से तत्तु पाया जाते हैं, सबसे ज़्यादा कौन सा तत्तु पाया जाता है, और संपूर पृथभी में कौन सा तत्तु सबसे ज़्यादा पाया जाता है, दे से ज़्यादा ऑक्सिजन पायाता है, इसके बाद सिल्का पायाती है, फिर ऐल्यूमीनिय, फिर लोहा, यह चार प्रमुप तत्तों हैं, बाकि फ़रत थोड़ी-धोडी मात्रम में और सारी तत्त पायाते हैं, संपूल प्रधवी में कौन सा तत्त पायाता है, यह बराबर कोश इसका सब pal ऐन जान, में पाई जान, को demokrat का से बहुत आप जा फूरी. तो में हमें अब आ कूरी तरीके से जरूर याल होगा होगा किmaskि अमिछन था या बहुत इसी तशी तरीके तरीके से Nephokasfiah और इससे संबंधित जितने कोस्चन आप कोशिज करिएगा पेपर जो पिछले पेपर हुए है इस चैप्टर से जितने परसने आये हुए है आप अनुमान है कि आप पूर तडिके से सारे कोश्चन को हल कर पाएं जो हमारा वाटसप नमबर है उसको आप नोट कर लिजेगा ह नियालिक देते हैं वाटसप नमबर एड़ टू डबल नाइन कि फीवन कि डबल जीरो और नाइन से वे यह वाटसप नमबर है इस वाटसप नमबर पर आप मैसेज करिएगा शेयर करिएगा ठीक है कि चेडिएग कर वो और